क्या युवा विरोधी हो गई है सरकारें? हाली में प्रकाशित इस समाचार पर गौर करें तो एक बार ऐसा लगता है जैसे रिटायर्ड को टायर्ड ना कहकर बुजुर्गों का सम्मान किया जा रहा है लेकिन इसका दूसरा पहलू स्या और बड़ा भयानक है जो सीधे सीधे देश के लाखों बेरोजगार युवाओं के भविश के इस्थाइत्त की संभावना को खत्म कर देता है यूँ भी नीजी करन के इस दौर में कम ही ऐसे संस्थान है जो सार्वजनिक शेत्र के कहे जा सके युवाओं को नौकरी की संभावना भी इनी सरकारी संस्थानों से होती है लेकिन विनिवेश के नाम पर जिस तरह से सार्वजनिक शेत्र पूंजी पतियों को सौपे गए हैं उससे सरकारी नौकरियां तो खत्मे ही हो गई हैं बचे खुझे कुछ विभाग हैं जिनमें लंबे समय से भरतियां बंध हैं लेहाजा जहां इन संस्थानों के करमचारियों पर काम काज का बोज बढ़ा है वहीं इनकी बढ़ती उम्र से गुणवत्ता भी प्रभावित हो रही है इनसान की कारिक शमता के अनुसार सारवजनिक तौर पर उसकी सेवा के लिए कुछ वर्ष निर्धारित होते हैं जैसे सेना में सैने के लिए 17 साल की सेवा और सिविल क्षेतर में 58 साल उम्र के साथ अनभव जरूर बढ़ता है लेकिन शारिरिक कारिक शमता पर विपरीत असर होने लगता है साथी पीडिगत बदलावों नवाचारों को अपनाने के लिए मानसिक रूप से तयारी भी नहीं होती जिसका उधारन हम सरकारी कामों में आये डिजिटल बदलावों के बाद देखी रहे हैं लेकिन पिछले कुछ वर्षों में सारवजनिक सिविल क्षेतर की सेवाओं के लिए सरकारों ने उम्र 58 से बढ़ा कर 60 वर्ष कर दी है मदिपरदेश सरकार ने चिकित सकों की सेवा को ये कहते हुए 65 साल कर दिया कि चिकित सकों की बेहत कमी है जबकि लाखों युवा प्रतिभावान चिकित सकों को नाम मात्र मानदे देकर समविदा अधार पर रख कर काम चलाया जा रहा है नतीजा ये है कि बेहत कम मानदे और सेवा की अस्थाई प्रकृती के चलते ये युवा चिकित सक अपनी सेवा का 100 प्रतिशत नहीं दे पाते जिसके चलते सरकारी अस्पतालों की सेवा और गुणबत्ता प्रभावित हो रही है इन मज़े अधिकान शक्षी तनख्वा की चाह में निजी अस्पतालों का रुख कर लेते हैं इस तरह एक बार फेरावशक सेवाओं के निजी करण को ही बढ़ावा मिलता है यही हाल शिक्षा मित्र या शिक्षा कर्मी के नाम पर रखे गए शिक्षकों का भी है अपने भविशका इस्थाई तो ना पाकर इन शिक्षकों का मन भी एकाग्र नहीं हो पाता प्रसार भारती आकाश वानी भी इसमें बड़ी भूमी का निभा रहा है अपनी पूरी नौकरी कर चुके रिटायर्ड अधिकारियों को अनुभवी बताकर कंसल्टेंट और अडवर्टाइजर के नाम पर जहां विभाग में 75 प्रतिशत स्थानों को भर दिया गया वहीं 10 से 30 वर्षों से सेवारत अनुभवी आवाजों को ये कहकर बाहर किया जा रहा है कि उम्र के साथ आवास की चमक फीकी पढ़ जाती है जबकि उम्र का आवास की गुडवत्ता से कोई वास्ता नहीं जिसका साक्षा तुदारण बिना का गीत माला के उद्धोशक अमीन से या गाई का लता मंगेश कर है लगाता रुपियोग और अभ्यास से ये आवाजें और मधुर होती गई है आकाश्वाणी में अधिकतर वे ही पद अस्ताई प्रकृती से भरे गए जिन पर कारिक्रम निर्मान की पूरी जिम्मेदारी होती है जिने हम रेडियो से सुनते हैं उन में से 90 प्रतिशत आवाजें और उन कारिक्रमों को तयार करने वाले लोग अस्ताई यानि कैजूल कर्मी होते हैं जिन से नाम मात्र मान दे पर कारिकराया जाता है ये कर्मी भी शिक्षा कर्मियों या समविदा चिकितसकों की ही तरह अपनी सेवाओं के स्थाईत की लड़ाई बरसों से लड़ रहे हैं अपनी सेवाओं के इस्थाई करण की आस लगाए इन युवाओं की उम्र धीरे धीरे बढ़ रही है और साथ ही बढ़ रहा है एक तरह का अवसाद जो इन युवाओं को समय से पहले बीमार कर रहा है इन में से कुछ खुदकशी जैसे खतरनाक स्तर पर पहुँच गए या बागी हो गए हैं जिनका फाइदा अलगाव वादी आतंकी उठा रहे हैं फिर बचे हुओं रे अराजकता की राह पकड़ ली जिनका राजने तिक दलासानी से अपनी अपनी तरह से इस्तेमाल कर ही रह क्या हमारा युवा हिंदू मुस्लिम की बहस में बढ़कर अपने मकसद को भूल गया है या मंदिर मस्जित निर्मान में अपना सुनहरा भविश्य देख रहा है क्या युवा ये सब सोच पा रहा है या रोज के एक जीबी तथाकतित फ्री डाटा का इस्तेमाल कर अपने पविश्य से बेखबर है कहीं ऐसा तो नहीं कि ये सब किसी बड़ी तूफान के पहले की नीरवता है आखिर युवा ऐसी सरकारे क्यों चुने जो अपनी जिम्मेदारियों से दूर भाग रही है आखिर युवा ऐसी सरकारे क्यों चुने जो मुख्य मुद्दों से हटकर फिजूल बहसों से भर्मा रही है आप ही बता दें युवा वोट आखिर क्यूं दे